कठ्यार जीले में काया कल्ब कायरकरम के अंतरगत सामोदा एक स्वासकेंदर फलका का स्वास्त व्याग के राज्य अस्तरिय टीम के द्वारा ओचक नेक्षन किया गया ओचक नेक्षन में SPO डॉक्टर शुनील कुमार, NIPI गॉरब कुमार, SPM मसूद आलम, ANMS शमिना अक्तर, RPM नियामुल हुदा, किशलाई कुमार, DTFO भावना कुमारी, आदी मौजूद रहे ओचक नेक्षन के दौरान गठित टीम के द्वारा मात्री एवं सिसु एकाई, OPD, पुरुषवाड, महिलावाड, हर्वल गार्डन एवं अस्पताल परिसर में चल रहे COVID-19 जांच समेथ अस्पताल परिसर का नेक्षन किया गया निरक्षन के दौरान स्वास विभाग के गठित टीम के द्वारा कर्मी को कई दिसा निर्देश दिये गए, बटना से आये जांच टीम ने फलकाई अस्पताल की साप सफाई एवं अन्य व्यवस्ता देखकर हर्ष जाहिर की, साथी केर इंडिया के NMS समिनाक्तर BM अभिजी दित कुमार की जम करता अरिप की और सामुदाइक स्वास्त विवस्ता की प्रसंसा की, गठित राजस्तरीय टीम के डॉक्टर सुनील कुमार ने बताया की कायकल्प कारिकरम के अंतरगत राज्यमुल्याकन हेतु फलकाई अस्पताल को नामित किया गया है जिसमें फलकाई विवाग के निर्देश के आलोक में निर्यक्षन किया गिया निर्यक्षन के दौरान अस्पताल के द्वारत सभी कारी संतोष जनक पाया गया है और उन्हों ने बताया कि राज्य मुल्यां कनहेतू सामुदाइक स्वासकेंद्र फलका का नाम अग्रेशित किया जा रहा है वहीं परवारी चिकसा पताधिकरी डॉक्टर प्रमौत कुमार सिंग ने बताया कि पिछले वर्ष भी काया कल्प कारिक्रम के तहत राज में फलका सामुदाइक स्वासकेंद्र दस्वास्थान एवं जिला में पर्थम अस्थान लाने में शपल हुए थे अब हर खबर पर होगी हमारी नजार पलपल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाईल पाद ऐसी ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक्यू